Hello everyone, कैसे हो आप? Welcome back to Modern Parenting. I am Sonali Radhia, your parenting friend. Today, my topic is Let your kids create mess. कहीं सारे parents की ये हमेशा complain होती है कि उनके बच्चे काफी गंदकी करते है, उनके बच्चे काफी mess create करते है और ये चीज़ parents को हजम नहीं होती है. लेकिन आज मैं आपको 5 ऐसे reasons बताऊंगी, 5 ऐसे फाइदे बताऊंगी जिसको जानने के बाद शायद आप अपने बच्चों को थोड़ा सा mess create करना अलव कर दोगे. इस टाइब के तमाम parenting videos आपको modern parenting पर ज़रूर मिलेंगे. तो अगर आप मेरी चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा. अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो शेर करना मत बूलिएगा. सबसे पहला फाइदा ये है कि it is fun for your kids. Mess create करने में बच्चों को बहुत ज्यादा मज़ा आता है क्योंकि उनके पास वैसे तो explore करने के अलावा कुछ काम नहीं होता है. वो लोग अभी तो खिल रहे हैं वो अपना बच्पन जी रहे हैं तो उनके लिए mess create करना it is a very big thing and it is very challenging every time. और mess create करने में बच्चों को बहुत मज़ा आता है. इसलिए उनको देखकर हमें भी उतना ही मज़ा आता है. उनको सब कुछ फेकने में मज़ा आता है. उनको अपने हाथ गंदे करने में मज़ा आता है. उनको अपने आप सब कुछ explore करने में मज़ा आता है. लेकिन as parents हम क्या करते हैं? हम पूरा दिन उनको यह बोलते रहते हैं कि तुम ये मट टच करो, वो मट टच करो, तुम अपने हाथ गंदे मत करो, तुम अपने आप कुछ भी मत लो, तुम अपने आप खाना मत खाओ, तुम गिर जाओगे, तुम गंदे हो जाओगे. हम उनको इस टाइब के statements बोलते रहते हैं और इससे क्या होगा कि वो बच्चे जो है वो अपना बच्चपन अच्छे से नहीं जी पाएंगे So it is very important to allow small freedoms to them And this is what they want They want to create mess, let them create mess Clearing that mess becomes hectic many a times for parents But it is okay sometimes, let your kids enjoy क्योंकि mess create करने से कही सारे फाइदे होते है दूसरा जो फाइदा है वो ये है कि उनका brain जो है वो अलग तरीके से काम करना शुरू कर देगा और उसके साथ-साथ engaging जो capacity है बच्चों को एक जगा पर टिकाने की वो भी बढ़ जाएगी आज कल के बच्चे बिलकुल भी एक जगा पर नहीं टिक सकते लेकिन अगर उनको mess create करने का chance मिलेगा अगर उनको उसमें मज़ा आएगा तो वो ज़रूर एक जगा पर टिक कर बैट सकेंगे जब बच्चे बड़े होंगे तो उनकी जो thinking capacity है उस पर भी इसका बहुत अच्छा फाइदा होगा क्योंकि जब भी बच्चा कोई भी चीज़ देखेगा तो उनको अपने आप अलग-अलग ideas आएंगे उनको अपने आप कुछ explore करने का मन होगा लेकिन अगर बच्चपन से ही हम उनको टोकते रहेंगे तो ये जो thinking capacity है वो अच्छे से develop नहीं हो सकती है So it is very important to allow them exploring new things तीसरा फाइदा ये है कि control and coordination capacity also improves यानि कि वो एक साथ कही सारी senses use करेंगे वो अपने हाथों का इस्तमाल करेंगे वो अपनी आखों का इस्तमाल करेंगे वो अपने दिमाग का इस्तमाल करेंगे उनको पता चलेगा कि कौन सा material कैसा है There are different phases in the entire day when you can allow them create mess आप उनको खाने के time पर finger foods दे सकते हो आप उनको नाहने के time पर पानी के साथ खेलने के लिए अलाव कर सकते हो आप उनको soap bubbles के साथ खेलना सिखा सकते हो आप उनको अलग-अलग paintings सिखा सकते हो आप उनको finger painting सिखा सकते हो vegetable painting सिखा सकते हो उनको अलग-अलग colors दे सकते हो वो अपने आप सब कुछ explore कर सकते हैं आप उनको boiled potatoes पील करने के लिए दे सकते हो आप उनको मतर चीलने के लिए दे सकते हो ये अलग-अलग तरह की activities है जो आप encourage कर सकते हो आपके बच्चों को engage रखने के लिए इससे उनकी जो skills है उनकी जो motor skills है वो काफी develop होगी ज्यादा तर बच्चे बोर हो जाते हैं अपने खिलोनों के साथ खेल कर तब भी वो screen से attract होते हैं अगर आप उनको अपनी आसपास की चीजों को explore करने का chance दोगे तो वो अपने आप ही screen से थोड़ा सा दूर हो जाएंगे अगर आप ऐसी try करेंगे कि आपके बच्चे बोर ही ना हो तो वो mobile और TV से अपने आप ही दूर हो जाएंगे इसके लिए आपको थोड़ी सी मैननत लगेगी आपको थोड़ा सा काम ज्यादा करना पड़ेगा लेकिन trust me this is going to be worth at the end जो पाँचवा फाइदा है वो ये है कि it will encourage individual play आज कल के बच्चे अकेले नहीं रह सकते हैं उनको हमेशा यही लगता है कि उनको हर टाइम कोई ना कोई अपने साथ चाहिए खेलने के लिए लेकिन ये जो सारी activities है वो अपने आप करना शुरू कर देंगे तो वो अपने आप ही कुछ ना कुछ खेल सकेंगे वो अपने आप ही कुछ ना कुछ explore कर सकेंगे आज के टाइम में बच्चों को या तो screen चाहिए या तो कोई friend चाहिए या तो कोई घर का सदस्य चाहिए हमेशा उनके साथ रहने के लिए लेकिन आप ही है जो उनके बच्चपन को काफी बहतरीन बना सकते हो आप उनको screen से दूर रख सकते हो and this is the golden time, this is their childhood let them enjoy their childhood and you better enjoy your parenthood so that's all for today, happy parenting, see you in my next video till then stay tuned, bye